इसको करने के लिए आपको एक पार्ड के लिए यहां से चला यह मीन पोजिचन है इधर जाएगा इधर आएगा रूप नहीं पाएगा आएगा फिर जाएगा एंड सो है इंफाइनाइट टायम तो कैसे करता रहेगा एंप्लिट्यूर मैक्सिमम डिस्प्लेश्मेंट 5 है 5 सेंटीमीटर है इस पीड जो मैक्सिमम मैं मेरे प्यारे बच्चों 31 4 सेंटीमीटर पर सेकेंड तो फ्रिक्वेंशी ओफ ओसिलेशन कैसे निकाला जाए फ्रिक्वेंशी लिख दो, speed जो position dependent होता है, omega amplitude minus x square under root होता है, यह, जैसे-जैसे position बदलती है, वैसे-वैसे speed बदलता है, अब speed maximum कब होगी, जब x की value 0 होगी, x is equal to 0, x is equal to 0 कहा होती है, mean position पर मेरे प्यारे बच्चा, तो omega a, this is the maximum speed, frequency निकालना, omega को 2 pi f लिख सकता है, तो जो frequency की value आ गई, वह आ जाए ही, maximum speed, divided by 2 pi amplitude a, this is the required frequency, value डाल दो, तो value क्या-क्या भी या, value डालो, तो 31.4 cm में है, ध्यान देना, तो 2 pi 3.14, और amplitude 5, तो, यह भी cm में है, तो 5 दुना 10, और यह point यहां आ गया, और यह इससे कट गया, 1 hertz आ गया, ठीक है, तो D option सही है, calculation बहुत fast करो, रोबोट की तरह, तभी जीए, तो, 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